Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 23rd of February 2021. तो 23 फरवरी 2021 का the hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले जिनको भी लगता है कि उनका Current Affairs वीक है या अच्छे से नहीं प्रिपेयर कर पाया उन लोगों ने और इकोनॉमिक सर्वे इन सब चीज़ों से आपको डर लगता है, तो you can join our revision series, जिसमें कि हमने कंप्लीट अभी इकोनॉमिक सर्वे वाला पार्ट आज कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉलिटी और ये सारी चीज़ें हम रिवाइज करना शुरू करेंगे। इन्वायरमेंट हो चुका है, इकोनॉमी हो चुका है, दो बड़े चैप्टर जो बड़े सब्जेक्ट थे वो हमने कर लिए हैं। अब इसके बाद पॉलिटी वाला पार्ट आएगा, तो you can join it now also, और आपको पुराने सारे वीडियोस देखने को एक्सेस मिल जाएगी, ठीक है ना। मूव करते हैं आज के क्वेश्चंस के साथ। सबसे पहले आज के क्वेश्चन जिनके जवाब आपको देने हैं। पहला सवाल है regarding money bill which is defined by Article 110 of the Indian Constitution, consider the following statements. Money bill के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स दिए हैं, आपको बताना कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है it can be introduced either in the Lok Sabha और राज्यसभा। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है it can be introduced only by a minister. तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है it can be introduced only on the recommendation of the president. And चौथा कह रहा है it does not require the certification of the speaker when transmitted to the Rajya Sabha if it has originated in the Lok Sabha. Now, which of the following of the above statements are correct? 3 and 4, 2 and 3, 1, 2 and 4, 1, 2, 3 and 4. Question number 2 is which of the following states has Intanki Wildlife Sanctuary located? किस स्टेट में Intanki Wildlife Sanctuary located है? Options are A Arunachal Pradesh, B Manipur, C Meghalaya and D Nagaland. Question number 3 is consider the following statements regarding the DPP. तो डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है the defence procurement procedure was promulgated in the year 2016। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है the defence acquisition procedure stipulates 30% higher indigenization than DPP 2016। Which of the following statement is correct? One only, two only, both या none. So these are the three questions for you today. Please do try to answer these questions in the comment section below. आप इसका आंसर करने की कोशिश करिए, ठीक है ना। आज की Map exercise देखते हैं। Map में आज जो Map आपको दिखाऊंगा वो है ईरान का Map, ठीक है ना। Let me show you the map of Iran. हाँ, तो ईरान का Map आपको ये दिख रहा होगा। ईरान के Map की पहले बॉर्डरिंग कंट्रीज इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बॉर्डरिंग कंट्रीज, ईरान क्यों न्यूज में था? आप सबको पता है कि joint comprehensive plan of action यानी कि जेसीपीओए, यानी कि जो ईरान न्यूक्लियर डील है उस कारण से काफी ज्यादा न्यूज में रहा है। आज भी ये न्यूज में आया क्योंकि अभी आईएईए के साथ इनकी डील हो गई है, है ना। बीच में एनरिचमेंट, न्यूक्लियर एनरिचमेंट प्रोग्राम इन्होंने कर लिया था, तो ये सारे वजहों से ईरान न्यूज में रहा है पूरे साल भर। देखें इनकी बॉर्डरिंग कंट्रीज तो ऊपर आपको अजरबैजान दिख रहा होगा, अर्मेनिया दिख रहा होगा टच होते, टर्की दिख रहा है, ठीक है ना। अजरबैजान, अर्मेनिया, टर्की ऊपर आपको दिख ही रहा होगा। देन ये इराक वाली कंट्री है, ऊपर कौन कौन सी? अजरबैजान, आर्मेनिया, टर्की। फिर आपको नीचे कौन सी दिख रही है? यहाँ इराक दिख रही है, दिस इज इराक, ठीक है ना। कुवैत टच नहीं होता है, देखो बहुत छोटा सा वो दूर रह जाता है, कुवैत टच नहीं होता है, केवल इराक टच होता है पूरा, ठीक है। और उसके नीचे यहाँ पे फिर सऊदी ये सब तो टच नहीं करते हैं, लेकिन पर्शियन गल्फ ज़रूर टच करता है। तो वाटर बॉडीज़ में ये आपको पर्शियन गल्फ दिख रहा होगा, ईरान और सऊदी के बीच में ही पर्शियन गल्फ पड़ती है, ठीक है ना। फिर यहाँ पे आपका स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है, देखो ओमान और ईरान के बीच में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज आपका Persian Gulf of Gulf of Oman के बीच में आता है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज अगर आपसे कोई पूछे किसके बीच में आता है, तो Persian Gulf of Gulf of Oran, Oman के बीच में आता है। फिर इधर साइड ईरान को टच करने देखो पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है और ऊपर तुर्कमेनिस्तान है। तो तुर्कमेनिस्तान टच करता है, अफगानिस्तान टच करता है, पाकिस्तान टच करता है, ठीक है। स्थान वाली कंट्रीज में अफगानिस्तान, पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान याद रखेगा। और Azerbaijan, Armenia, Turkey, Iraq, Azerbaijan, Armenia, Turkey, Iraq, ये कंट्रीज इधर से टच करती हैं। फिर वाटर बॉडीज मैंने आपको पर्शियन गल्फ बता दिया, ठीक है ना। और दूसरा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज इंपॉर्टेंट है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज किसको कनेक्ट करता है? पर्शियन गल्फ को गल्फ ऑफ ओमान से कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। पर्शियन गल्फ को गल्फ ऑफ ओमान से कनेक्ट करने का काम करता है आपका स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ये भी याद, याद रखना, ठीक है। फिर यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, ईरान का ये मैप बहुत प्यारा मैप था, इसमें देखो सबसे ऊपर एक लेक उर्मिया दिख रही होगी, ठीक है ना, लेक उर्मिया ऊपर आपको दिख रही होगी, ये आपके ईरान में है। देन माउंटेन रेंजेस में एल्बुर्ज, ये देखो एल्बुर्ज जो रेंजेस है, एल्बुर्ज रेंजेस आपकी कहाँ पर है? ईरान में है। देन डेजर्ट्स में दो डेजर्ट्स आते हैं, दश्ते काविर और दश्ते लुत, याद रखें काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, दश्ते काविर और दश्ते लुत, ये दोनों के दोनों आपके कहाँ पर है? ईरान में है, दश्ते काविर एंड दश्ते लुत। फिर ये इंपॉर्टेंट सिटीज़ में देखो जैसे मकरन, यहाँ पे मकरन कोस्ट आपको दिख रहा होगा, दिस इज मकरन। देन और बंदर अब्बास, बंदर अब्बास ये भी इंपॉर्टेंट है कि पोर्ट है उनका, हवाई अड्डा है, ठीक है ना, बंदर अब्बास। और फिर यहाँ पे तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट जगह नहीं है, ठीक है, लेकिन ये याद रखें बंदर अब्बास याद रखेगा, कोई भी आपसे पूछ सकता है। जहेदान, ये देखो जहेदान न्यूज़ में था इस बार, जहेदान दिलाराम ये तो न्यूज़ में था ही, तो जहेदान आपको दिख रहा होगा, ये जस्ट बॉर्डर के पास है वहाँ पर, ठीक है। और इतनी चीज़ें अगर आप याद रखते हैं तो that will be more than enough. And ये लास्ट में आपको ये गल्फ ऑफ ओमान के ऊपर जस्ट खुलने वाला चाबहार पोर्ट, चाबहार भी कई बार पूछा था, तो चाबहार कहाँ पे ओपन होता है? गल्फ ऑफ ओमान में होता है, है ना, ये भी आपको याद होना चाहिए। गल्फ ऑफ ओमान आपका जो होता है कहाँ पे? गल्फ ऑफ ओमान में ओपन होता है चाबहार, ठीक है ना। तो ये भी पार्ट आप याद रख सकते हैं, this thing which you should remember, ठीक।
ये पूरा मैप था ईरान का, बहुत प्यारा मैप था। इस मैप मतलब ये मैप वेबसाइट में भी अपलोड कर दूंगा अपने, ठीक है ना। तो आज जैसे आप लोगों ने देखा होगा, कल मैंने कल की न्यूज़ पूरी अपलोड कर दी थी और मतलब उसका एडिटोरियल्स के साथ, है ना। तो आप अब अब मैं उसको डेली अपडेट करने वाला हूँ। So I will personally update that, ताकि अच्छे से नोट्स आपको मिल जाए, है ना। तो that is the thing which I will be doing. So आप लोग उसको विजिट कर सकते हो, the exams temsias dot com, temsias dot com पे नोट्स भी अवेलेबल रहेंगे, ठीक है ना। तो अभी कुछ दिन बीच में नहीं बन पाई थी because of some load of work, but अभी आपको अवेलेबल रहेगा। आगे मूव करते हैं, देखते हैं आज की क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है। सबसे पहला तो the state of Uttar Pradesh has became the first Indian state to table a paperless budget. तो पहला पेपरलेस बजट टेबल करने वाला जो स्टेट है वो कौन सा स्टेट है, वो उत्तर प्रदेश बन गया है, ठीक है ना। दूसरी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो है the chief minister of Madhya Pradesh Shivraj Singh Chouhan has announce to rename Hoshangabad city as Narmadapuram. तो ये मैंने एमपीपीएससी अभी होने भी वाला है, दो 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 एग्जाम होने वाले हैं एमपीपीएससी के, तो जो लोग प्रिपेयर नहीं भी कर रहे हैं वो भी कर लें। इस बार का तो फॉर्म फिलिंग हो चुका है, लेकिन अगले बार का अगर आप चाहें तो कर लें, है ना। तो कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों को कुछ नोटिफिकेशंस के बारे में बता दिया करूँ। जैसे मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली चैनल पे फॉलो करता हूँ ऐसी पॉलिसी को कि मैं कोई नोटिफिकेशन या इन सब पे वीडियो ना बनाऊँ, है ना। बट I think वो भी कभी कभी ज़रूरी हो जाता है कि क्योंकि कई लोग भर नहीं पाते, फिल नहीं कर पाते, जो लोग वेट करते हैं, या फिर कुछ कंडीशंस कुछ लोग मैंने देखा कई चैनल्स क्लियर नहीं बताते हैं, है ना, वो अपन नहीं करेंगे। फिर अगली जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है वो है world social world day of social justice is observed on February twenty everywhere. तो 20 फरवरी को world day of social justice होता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। इस बार की जो थीम थी वो थीम थी a call for social justice in the digital economy, a call for social justice in the digital economy, याद रखिएगा। एंड लास्ट है Saudi Arabia has opened up the armed forces for women following the order, ठीक है ना, याद रखिएगा। Women recruits can now trade their abayas for military uniforms, तो उनके अपने अबायाज को ट्रेड कर सकते हैं for military uniforms. And Saudi Arabia has opened up the armed forces for women. तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है ये, which is coming from the Saudi Arabia. And बाकी न्यूज़ आइटम्स मैंने आपको बता दिया है। The state of Uttar Pradesh has became the first state to table a paperless budget. The state और मध्य प्रदेश जो है वो नर्मदापुरम नाम कर देगा, किसका, होशंगाबाद का नाम बदल करके नर्मदापुरम कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो फ्रंट पेज से आपको न्यूज़ आइटम थे। Xi may visit India for BRICS summit. अब एक इंपॉर्टेंट न्यूज ये आ रही है कि जी जिनपिंग जो है he may visit India for the BRICS summit, ठीक है। तो अब क्या है कि China's president Xi Jinping he may visit India to the second half of this year to attend the BRICS, यानी कि कौन कौन सी countries, Brazil, Russia, India, China and South Africa, ठीक है ना, याद रखिएगा Brazil, Russia, India, China and South Africa. These are the BRICS countries and the visit may will come in aftermath of the most serious border crisis. अब ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि अब इतना बड़ा क्राइसिस अभी हुआ था गलवान वैली पे, अगर आपने देखा हो या फिर आपने देखा हो कि जो पेंगोंग वाला रीजन है वहाँ पे कितना बड़ा इशू हुआ, तो उसके बाद ये हो सकता है कि ये विजिट करें for the BRICS summit. Now BRICS के बारे में थोड़ा अगर आपको चीज़ें पता बता दूं मैं तो BRICS does not exist in the form of an organisation, लेकिन एक एनुअल समिट ग्रुप में एग्जिस्ट करता है। तो ब्रिक्स किसी ऑर्गेनाइजेशन के फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता है, बल्कि एक समिट के फॉर्म में ही एग्जिस्ट करता है, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। ब्रिक्स लगभग 40% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन, याद रखिएगा, कुछ बेसिक फैक्ट्स आपको बता रहा हूँ, लगभग ये 40% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। एंड इसके अलावा अगर ये देखें तो 30% ऑफ जीडीपी को, तो 40% वर्ल्ड पॉपुलेशन को एंड 30% जीडीपी को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। तो ये भी चीज़ आप याद रख सकते हैं। एंड इसका जो इनिशियल एक्रोनिम था, यानी कि जो जो ब्रिक्स हम बोलते हैं उसको जिम ओ'नील, गोल्डमैन सैक्स के जिम ओ'नील थे, जिम ओ नील गोल्डमैन सैक्स के, उन्होंने ये इसको एक्रोनिम दिया था, ब्रिक्स नाम का एक्रोनिम दिया था, ठीक है ना। That is the thing which is important. And पहला जो ब्रिक्स समिट है, अगर आपसे कोई पूछे कि पहला ब्रिक्स समिट कब हुआ था, तो पहला ब्रिक्स समिट हुआ था 2009 में इन द रशियन फेडरेशन, याद रखिएगा रशिया में हुआ था 2009 में पहला ब्रिक्स समिट, ठीक है ना, ये भी आप याद रखिएगा। एंड साउथ अफ्रीका को इन्वाइट किया गया था to join BRIC in 2010, 2010 में साउथ अफ्रीका को इन्वाइट किया गया, ये भी आपको बता दूं। फिर इसके बाद साउथ अफ्रीका आया थर्ड ब्रिक्स समिट के बाद, जब चाइना में थर्ड ब्रिक्स समिट हुआ 2011 में, तब साउथ अफ्रीका उसमें पार्टिसिपेट किया, ठीक है ना। तो क्या क्या चीज़ें मैंने आपको बताया इसमें इस समिट के बारे में। 2009 में पहला समिट हुआ था रशिया में। दूसरा मैंने बताया आपको कि 2010 में हमने किसको एक, इन, इन, मतलब कि इनवाइट किया था, 2010 में इनवाइट किया था हमने साउथ अफ्रीका को। और 2011 जब तीसरा आया तो चाइना में हुआ आपका ये समिट, और सानिया चाइना में हुआ था ये, और तब साउथ अफ्रीका पहली बार इसमें पार्टिसिपेट किया था, ठीक है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। और एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कि ब्रिक्स बैंक की अगर आपको पूछा है कि कौन से अकॉर्ड में हुआ था एनडीबी के लिए, तो फोर्टालेजा, फोर्टालेजा अकॉर्ड बोला जाता है उसको। फोर्टालेजा में जब ये सबमिट हुआ तो इसको बनाया गया था आपका एनडीबी, यानी कि न्यू, न्यू, जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है आपका, ब्रिक्स बैंक जिसको बोला जाता है, उसके लिए अगर आपसे पूछे कि किस, किसने किस समिट में आया, तो ये सिक्स्थ समिट हुआ था 2014 का, जिसमें कि फोर्टालेजा, फोर्टालेजा डिक्लेरेशन या फोर्टालेजा अकॉर्ड कहा जाता है इसको, ठीक है ना। फोर्टालेजा ये मेन उसमें इसका फॉर्मुलेशन हुआ था 2014 में, फोर्टालेजा 2014 में हुआ था। और अगर पूछो कि स्टार्टिंग कब हुई थी बातचीत की, तो वो न्यू दिल्ली में ही आपका सबमिट हुआ था 2012 का, ठीक है ना, 2012 का सबमिट हुआ था, तो तब उसकी ऐसी हुई थी बातचीत, ठीक है। तो 2014 का फोर्टालेजा अकॉर्ड भी याद रखना। These are the things related to BRICS. I hope you got clarity regarding the same. आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स हैं।
तो पहले न्यूज़ न्यूज़ कर लेते हैं, फिर एडिटोरियल्स कर दूंगा, है ना। पहले न्यूज़ कर लेते हैं अपन, एडिटोरियल्स क्योंकि आज बहुत ज़्यादा है और बहुत अच्छे भी हैं। एफ ए टी एफ के बारे में बात करूं तो एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, याद रखेगा फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ये आपका 1989 में बना था और ये बना था on the initiative of G seven, G seven countries के नीचे। आपके लिए क्वेश्चन है कि जी सेवन कंट्रीज कौन कौन सी हैं, which are the seven countries part of G seven, Italy part है कि नहीं है, आप मुझे बताइएगा। दूसरी चीज़, जब ये बना था स्टार्टिंग में तो ये मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए बना था, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए बना था। और 2001 में इसके अंतर्गत एक और काम ऐड कर दिया गया, टेरर फाइनेंसिंग को रोकने का, ठीक है ना। तो अगर आपसे कोई पूछे कि क्या स्टार्टिंग से ही टेरर फाइनेंसिंग को रोकने का काम कर रहा है एफ ए टी एफ, तो नहीं, 2001 से कर रहा है। पहले ये सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने का काम करता था। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स हैं। तो India in trade defence pacts with Mauritius, तो इंडिया ने डिफेंस और ट्रेड पैक्ट साइन किए हैं with the Mauritius. They have signed a hundred million dollar defence line of credit agreement on this, मतलब कल ही इन्होंने किया है। It was a part of C E C P A. अब आपको एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है यहाँ पे, सी ई सी पी ए। अब ये क्या है C E C P A? Comprehensive economic cooperation and partnership agreement, comprehensive economic cooperation and partnership agreement, comprehensive economic cooperation and partnership agreement, तो सी ई सी पी ए। तो सी ई सी पी ए अगर आपसे कोई पूछे क्या है, तो ये इंडिया और मॉरिशस के बीच में है पैक्ट। और सी ई सी पी ए के अलावा के अंतर्गत India and Mauritius would provide preferential access to a number of items. एक दूसरी कंट्रीज में, एक दूसरी कंट्रीज में प्रेफरेंशियल एक्सेस देंगे for the number of items like surgical equipment हो गए, मेडिसिन हो गई, टेक्सटाइल प्रोडक्ट हो गए, and they will they would cater to the market requirements on both the sides. तो दोनों कंट्रीज की मार्केट रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए सारा काम किया जाएगा, ठीक है ना। तो अगली जो न्यूज़ है वो है Supreme Court raps government for not replying to Jairam Jairam Ramesh RTI plea. तो यहाँ पे आरटीआई किया था जयराम रमेश जी ने, उन्होंने कहा था कि आरटीआई एक्ट के अंदर जो रिसेंट चेंजेस किए गए हैं, रिसेंट अमेंडमेंट्स किए गए हैं, उनसे गवर्नमेंट की पावर बढ़ रही है और आरटीआई की पावर वीक हो रही है। तो इसके ऊपर उन्होंने जवाब पूछे थे कुछ, तो वो जवाब अभी तक गवर्नमेंट ने नहीं दिए, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को फटकार लगाई है। अब आपको पता होना चाहिए कि चेंजेस क्या क्या हुए थे। चेंजेस क्या हुए थे थोड़ा मैं थोड़ा सा डिटेल में बताता हूँ। पहला था जो उसका टेन्योर का टाइम होता है। टेन्योर क्या होता है कि ये बोला जाता है टेन्योर में कि अभी तक कहा जाता है कि उनको पाँच साल का टेन्योर था, सी आई सी लोगों का पाँच साल का टेन्योर था। तो इन्होंने बोल दिया कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगा, ये पावर दे दी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। दूसरी चीज़ उनकी सैलरीज पे, क्या सैलरी पहले पहले बोला जाता था कि जो सी आई सी की सैलरी है वो चीफ इलेक्शन कमीशन की सैलरी के बराबर रहेगी और जो आई सी की सैलरी है वो इंफॉर्मेशन वो इलेक्शन कमिश्नर्स के बराबर रहेगी। इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स की सैलरी इन्फॉर्म आपके इलेक्शन कमिश्नर्स के और चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बराबर रहेगी। लेकिन फिर बाद में क्या बोल दिया कि ये सारी कौन डिटरमाइन करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट डिटरमाइन करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट डिटरमाइन करेगा, ठीक है ना। पहले ये होता था, पहले बोला जाता था कि देखो बहुत सारी चीज़ें चेंज की गई। एक, एक है रिडक्शन इन सैलरी। क्या बोला जाता था कि अगर उनको पेंशन मिल रही है तो पेंशन के बराबर सैलरी रिड्यूस की जा, कर दी जाएगी, तो ये प्रोविजन ऑल टुगेदर हटा दिया गया था। ये भी एक चेंज था जो कि किया गया। लेकिन मेन जो दो चेंजेस थे वो टेन्योर और सैलरी वाले चेंजेस थे कि वहाँ से क्या होता है फिर आरटीआई जो इलेक्शन कमिश्नर्स और इंफॉर्मेशन कमिश्नर सॉरी इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स की जो इंडिपेंडेंस है वो कहीं ना कहीं इफेक्ट होती है बिकॉज ऑफ दैट, क्योंकि उनकी सैलरी, उनका टेन्योर सब कुछ डिपेंड कर रहा है किसके ऊपर, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर। तो इतना ज़्यादा एक्स्ट्रॉर्डिनरी पावर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने ले लिया है कि जो उनकी पूरी फ्रीडम थी वो खत्म हो जाती है। आगे मूव करते हैं, China firm slams third party interference in Sri Lankan project. तो अभी आपको मैंने एक दिन न्यूज़ बताई थी कि श्रीलंका के एक प्रोजेक्ट के लिए जिसमें वो उसको एडीबी से लोन मिल रहा था, उसको इंडिया ने थोड़ा इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की। कैसे की, देखो हो क्या रहा है कि नैना तीवू जो कि नेदुन थीवू भी, नैना तीवू पहला, दूसरा है डेल्फ्ट और नेदुन थीवू, और तीसरा है अनलाई तीवू। याद रखिएगा नैना तीवू, नेदुन थीवू एंड अनलाई तीवू, ये तीन जो है पाक बे के लगभग 50 किलोमीटर दूर है, तमिलनाडु कोस्ट से भी 50 किलोमीटर दूर है, पाक बे पे है। अब देखो हो क्या रहा है कि यहाँ पे एक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो कि कौन कर रहा है, चाइनीज फर्म कर रही थी, चाइनीज फर्म को मिला था। लेकिन आ, इंडिया को यहाँ से सिक्योरिटी कंसर्न्स लग रहे थे, इसलिए उन्होंने ये कहा कि अब क्या है कि उन्होंने ये बोला कि आप जो लोन ले रहे हो एडीबी से, यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक से आप जो लोन ले रहे हो उसको लोन ना लो, इसकी जगह हम आपको ग्रांट दे देंगे, मतलब कि वो ज़्यादा ईजियर रहेगा, टर्म्स बहुत आसान रहेंगे, grant will be a grant, है ना। ट्वेल्व मिलियन डॉलर की एक ग्रांट इंडिया ने देने के लिए एग्री कर दिया है, और श्रीलंका के लिए भी अच्छा है कि यार उनके ऊपर डेट नहीं बढ़ेगा। तो यहाँ पे चाइना अब उनको बोल रहा है कि यार ऐसा मत करो, और इससे हमारी जो मतलब कि हमको जो प्रोजेक्ट मिला हुआ है उसमें आप इंटरफेरेंस ना करो। कुल मिलाकर के वो ये कहना चाहते हैं, जैसे थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस बोला जा रहा है। जगह याद रखना, नेदुन तीवू, नैना तीवू और एनालाई तीवू, ठीक है ना। Iran IAEA reach deal on inspections. तो ईरान और आईएईए ने अभी रिसेंटली एक डील कर ली है फॉर द इंस्पेक्शंस, क्योंकि अब ऑब्वियस सी बात है जो नई गवर्नमेंट गवर्नमेंट आई है, मतलब कि आपके अमेरिका में, वो चाहती है कि ईरान डील दोबारा से रिस्टोर हो जाए, है ना, ये ऑब्वियस सी बात है। तो ऐसे में जो मतलब कि ये डील है, मतलब आईएईए का एग्री करना ज़रूरी, क्योंकि आईएईए क्या करता है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, और आईएईए आपके क्या करते रहती है, ये वो मतलब कि जाती है और चेकिंग करती है कि सब कुछ सही कि नहीं, क्या उन्होंने एनरिचमेंट तो ज़्यादा नहीं किया है। और ये डील के बाद ही पॉसिबल था, क्योंकि अभी तक अभी ईरान ने मना कर दिया था इंस्पेक्शन करवाने से, और ये कहा था कि सिंस हमारे ऊपर वो लगा हुआ है, सैंक्शन लगा हुआ है, इसलिए हम नहीं करवाएंगे कोई चीज़। तो that is the reason why ये डील इंपॉर्टेंट हो जाती है। थोड़ा सा मैं आपको आईएईए के बारे में बताना चाहता हूँ। आईएईए को बोलते हैं, इसको सेटअप किया गया था एटम्स फॉर पीस ऑर्गेनाइजेशन के रूप में। एटम्स फॉर पीस ऑर्गेनाइजेशन इसका नाम था 1957 में, जब ये यूनाइटेड नेशंस के अंदर था, एटम्स फॉर पीस तब इसका नाम था, ठीक है ना। और ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल दोनों को ही रिपोर्ट करती है, याद रखिए। थोड़ा सा मैं लिख भी देता हूँ, वैसे कल के नोट्स में मैंने इसको डाला हुआ है, ठीक है ना, तो कल जिसके, जिसने नोट्स पढ़े होंगे उन्होंने देखा होगा आई ए ई ए के बारे में कल ही मैंने डाल दिया था। इसको 1957 में सेटअप किया गया था at as atoms for peace, याद रखिएगा। दूसरी चीज़ मैंने आपको बताई, ये यूएनजीए और सिक्योरिटी काउंसिल दोनों को रिप्रेजेंट करता है, मतलब कि वो करता है, रिपोर्टिंग करता है। हेडक्वार्टर इसका वियना में है, यानी कि ऑस्ट्रिया, वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है, ये भी आप एक चीज़ याद रखिएगा। एंड, uh, 22 मेंबर स्टेट है and, uh, elected by the general conference, 11 members every year, दो, दो साल का टर्म रहता है, ठीक है, ये भी एक याद रखिएगा। And, uh, these are the things which are important. And board members each receive one vote, एक बोर्ड मेंबर को एक वोट रहता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है ना। तो these are the things which are important. इसको एटम्स फॉर पीस के रूप में 1957 में बनाया गया था, ये भी एक इंपॉर्टेंट टर्म है, याद रखिएगा। आगे मूव करते हैं, Maldives parliament debates defence deal with India. तो अब इंडिया और मालदीव्स ने एक, अ, डिफेंस डील की है, उसका नाम याद रखिएगा UTF harbour project. UTF harbour project नाम मैं यहाँ पे लिखा, लिखा है मैंने, इसका फुल फॉर्म भी लिख दिया है। देखो यूटीएफ हार्बर प्रोजेक्ट जो है ये, ये प्रोजेक्ट है कि इंडिया जो है वो डेवलप करेगा मालदीव्स का national defence force coast guard harbour. याद रखिएगा इंडिया डेवलप करेगा क्या, मालदीव्स का national defence force coast guard harbour. India develop करेगा मालदीव्स का national defence force coast guard harbour. तो ये भी एक चीज़ है। और ये जो कोस्ट गार्ड है इसका कहाँ पर डेवलप होगा, उथुरु थिला फाल्हू, याद रखिएगा इस जगह पर, उथुरु थिला फाल्हू, यूटीएफ इसको बोलते हैं। अ, सिफा, अ, सिफवारू उथुहु थिला फाहू, ठीक है। तो इसको इसीलिए याद रखिएगा, इसका नाम यूटीएफ इसीलिए पड़ा है, ठीक है ना। को सिव, सिफवारू उथुरु थिला फाहू, this is the thing. And UTF harbour project अगर आपसे कोई पूछे किसके बीच में है, तो इंडिया और मालदीव्स के बीच में है। इंडिया उनका नेशनल कोस्टल गार्ड्स का हार्बर डेवलप करेगा, डिफेंस कैपेबिलिटीज को बढ़ाएगा। Now China has urged US to lift the trade restrictions. अब, अब चाइना थोड़ा उसमें आ रहा है अपने उसमें और कह रहा है कि भाई हमको माफ़ कर दो, मेरे मुंह से निकल गई थी, गलती हो गई थी, ये सारी चीज़ें अब बोल रहा है, ठीक है ना। तो आज तो मैं मर ही जाऊंगा अगर आपने ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस नहीं हटाए तो। तो अब वो कि उनको पता है कि डोनाल्ड ट्रम्प तो चला गया, अब आ गया थोड़ा थोड़ा लिबरल रिजीम आ गया है, जो बाइडन का रिजीम आ गया है, तो वहाँ पे वो तो इसको बनाने की कोशिश कर रहे हैं। So that is the thing which is important. I hope you got clarity regarding the same. यहाँ पे वही एमपीसी की मीटिंग हुई थी जिसमें ये डिसाइड किया गया कि अभी इंटरेस्ट रेट को कम ही रखना है। तो मैंने पहले भी आपको बताया कि अभी जो स्टैंड चल रहा है आरबीआई को, उसको बोलते हैं अकोमोडेटिव स्टैंड। अकोमोडेटिव स्टैंड का मतलब क्या होता है कि अभी ये ग्रोथ बढ़ाने के चक्कर में है, ग्रोथ को इंक्रीज करना है। और मैंने एक और चीज़ बताई थी कि ग्रोथ अगर इंक्रीज होगी तो आपका इन्फ्लेशन भी इंक्रीज होता है, ग्रोथ अगर इंक्रीज होगी तो इन्फ्लेशन भी इंक्रीज होगा ग्रोथ के साथ, है ना। तो इसलिए क्योंकि दोनों काम ही आरबीआई के हैं, इन्फ्लेशन को कम करना भी आरबीआई का काम है और ग्रोथ को बढ़वाना भी आरबीआई का काम है बाय द मॉनेटरी पॉलिसी। तो यहाँ पर बेसिकली वही चीज़ है कि कॉन्फ्लिक्ट में तो है दोनों चीज़ें एक दूसरे के, लेकिन अभी जो स्टैंड गवर्नमेंट का है और आरबीआई का भी है वो ये है कि अभी ग्रोथ को बढ़ाओ, पाई को बड़ा करो, केक जितना बड़ा बनेगा उतना ज़्यादा हिस्सा सबके पास आएगा। अगला है India Ratings raises banking sector outlook to stable. अब इंडिया रेटिंग्स जो है, इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च जो है, इसने बैंकिंग सेक्टर की जो ओवरऑल स्टेटस था उसको निगेटिव से बढ़ा करके स्टेबल कर दिया है। पहले वो निगेटिव पे आ गया था कोविड नाइन्टीन के टाइम में फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2022, लेकिन अब वो स्टेबल पर आ गया है by India rating and research, ठीक है ना। इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने बोला कि नहीं भैया अब तो स्टेबल ही रहेगा। एंड uh, एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। दूसरी चीज़, the outlook has been revise, ये पब्लिक सेक्टर बैंक्स का निगेटिव किया गया था, उसको इन्होंने स्टेबल कर दिया, और प्राइवेट के लिए ये पहले भी स्टेबल था, अभी भी स्टेबल ही है। So that is the thing which is important. Let's move to the editorial segment, ठीक है। एडिटोरियल सेगमेंट पे आते हैं, देखते हैं क्या क्या एडिटोरियल्स हमको डिस्कस करने हैं। देखो बहुत प्यारे प्यारे एडिटोरियल्स आए हैं, क्योंकि आज वैसे भी ट्यूसडे का दिन है, ट्यूसडे का दिन इज फुल ऑफ एडिटोरियल्स। तो पहला एडिटोरियल जो हम डिस्कस करेंगे वो dealing with the bigger neighbour China. इसमें बीच में एक चीज इंपॉर्टेंट काम की लगी मुझे, बाकी इश्यूज तो आपको पता है चाइना के साथ क्या आपके इश्यूज बिल्कुल आपको पता हुए हैं क्या क्या है इशू। इंपॉर्टेंट है पीस एग्रीमेंट कुछ जो हुए हैं इंडिया और चाइना के बीच में, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। 1993 के बाद से, 1993 के बाद से इंडिया और चाइना के बीच में बहुत सारे एग्रीमेंट हुए हैं, जिसको हम बोलते हैं सीबीएम, यानी कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हुए हैं, और agreement on peace and tranquillity, मतलब कि agreements for maintaining peace and tranquillity and promoting confidence building measures, CBM जिसको बोलते हैं। सबसे पहला हुआ 1993 में, जिसका नाम है the agreement on the maintenance of peace and tranquillity along the line of actual control in the Indo China border areas. याद रखिएगा, agreement on the maintenance of peace and tranquillity 1993 में हुआ। उसके बाद आया the agreement between the government of the Republic of India and the government of the People's Republic of China on confidence building measures in the military field along the line of actual control in the Indo China border area. ये 1996 में आया। The agreement between government of uh, government of the Republic of India and government of the People's Republic of China on confidence building measures in the military field. फिर आया protocol between the government of Republic of India and government of the People's Republic of China on modalities for implementation of confidence building measures. ये आया 2005 में। फिर आया आपका establishment establishment of a working mechanism for consultation and coordination on India China border affairs, establishment of a working mechanism, ये 2012 में आया। एंड फिर आया आपका agreement between the government of government of the Republic of India and the government of the People's Republic China on border defence cooperation. Border defence cooperation आपका 2013 में आया। तो ये छोटे छोटे नाम बता देता हूँ आपको। बॉर्डर डिफेंस कोऑपरेशन 2013 में आया। Establishment of working mechanism for consultation and coordination, यानी कि डब्ल्यू एम सी सी जो आपको बोलते हैं उसको 2012 में आया, वर्किंग मैकेनिज्म वाला 2012 में आया। और फिर तीसरा आया आपका confidence building measures in the military field 2005 का। देन आपका confidence building measures in the military field along the line of actual control 1996 का, और agreement on maintenance of peace and tranquillity in the border areas ये आपका 1993 का। तो these are the important agreements जो कि हुए बिटवीन इंडिया एंड चाइना। अब ऑथर ने कहा कि क्यों 1993 में ही एग्रीमेंट हुए, इसका रीजन ये था कि in 1990 there was an agreement between Russia and China also on the same similar lines, मतलब बॉर्डर डिस्प्यूट के रिगार्डिंग ही चाइना और रशिया के बीच में दो उन्नीस सौ नब्बे, नाइनटीन नाइनटी में ऑलरेडी एग्रीमेंट्स हुआ था और वो काफ़ी सक्सेसफुल जा रहा था। And because of that China Russia thread these agreements started coming from 1993, 1993 के बाद इसीलिए ये एग्रीमेंट्स दोबारा से आने लगे, ठीक है ना। 1990 में एग्रीमेंट साइन हुआ था on the guidelines for mutual reduction of forces and confidence building in the military field. तो जहां सोवियत और चाइनीज बॉर्डर था वहां पे 1990 में एक एग्रीमेंट साइन किया गया था for mutual reduction of forces. दोनों कंट्रीज ने एक्सेप्ट किया था कि उनको फोर्सेस रिडक्शन करना है, जैसा इंडिया में होता है ना कि फोर्स रिडक्शन करना है, इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, फेस टू फेस कन्फ्रंटेशन को अवॉइड करेंगे, ठीक है ना। तो फिर किस तरीके से सेल्फ रिस्ट्रेंट रखेंगे, एस्केलेट नहीं होने देंगे सिचुएशन को, प्रॉपर चैनल ऑफ कम्युनिकेशन को फॉलो करेंगे, यही सारी चीज़ें ऑलरेडी रशिया के साथ उन्होंने की थी। एक ये रीज़न था कि ये एग्रीमेंट आया था। अब देखो यहाँ पे ऑथर ने कहा कि क्यों रशिया चाइना वाला एग्रीमेंट काम कर गया लेकिन इंडिया चाइना के नहीं काम किए। तो रशिया चाइना के कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के काम करने का रीज़न ये था क्योंकि जो बिगर पावर था उस समय Soviet Union, it undertook unilateral concessions and asymmetric reductions in military strength. China के रिगार्डिंग अगर देखा जाए तो सोवियत यूनियन ने काफ़ी ज़्यादा विलिंगनेस थी बिगर पावर के पास कि हाँ वो चाहते थे, लेकिन इंडिया और चाइना के केस में अगर देखा जाए तो ऑब्वियसली बात है चाइना बिगर पावर है, लेकिन उसके अंदर ये चीज़ नहीं है जो रशिया के अंदर थी सोवियत यूनियन, इसलिए उनका एग्रीमेंट काम कर गया, लेकिन हमारा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर अभी भी काम नहीं कर रहा है। अगला आर्टिकल है adding heft to diplomacy with some help from China from science. अब ये जो आर्टिकल है, ये आर्टिकल है बेसिकली ये बता रहा है कि किस तरीके से आप इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हो। जैसे कि अभी इंडिया की स्कीम चल रही है एक इंटरनेशनल रिलेशनशिप के लिए, वैक्सीन मैत्री। वैक्सीन मैत्री के अंतर्गत इंडिया बहुत सारे नेबरहुड में, चाहे वो ब्राज़ील हो, श्रीलंका हो, भूटान हो, इन कंट्रीज में हम क्या भेज रहे हैं, वहाँ वैक्सीन भेज रहे हैं। So it's a very important part, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को हमको इंटरनेशनली देखने को मिल भी रहा है। तो science can be of help in the diplomacy also and science can be of help in the international relations also. India would also sign a strategic partnership bearing substantial science and technology Component with advanced economy such as United Kingdom, Japan, Israel, Germany and European Union, Singapore and United Arab Emirates, Canada, South Korea and Australia, ठीक है ना। तो जो इंडिया है वो साइन कर रहा है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप सब्सटेंशियल एग्रीमेंट, जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट है, इन बड़ी बड़ी कंट्रीज के साथ साइन कर रहा है, ठीक है। इंडिया की पॉलिसी 2003 की चाहे आप देख लो, कंट्री की जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी 2003 की थी and science and technology innovation policy STIP जिसको हम बोलते हैं 2013 की, both clearly related international science and technology cooperation with the national interest. तो नेशनल इंटरेस्ट में है अगर आप इंटरनेशनली साइंस और टेक्नोलॉजी के थ्रू कोऑपरेट कोऑर्डिनेट कर रहे हो तो, ठीक है। तो ऑथर का ये कहना है कि हमको टेक्नोलॉजी का यूज करना चाहिए इन द इंटरनेशनल रिलेशन, हमें टेक्नोलॉजी का यूज करना चाहिए फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को बेसिस बनाना चाहिए for our establishment of relations in the international arena, that can be of great help, ठीक है ना। तो जैसे कोविड नाइन्टीन के रिस्पॉन्स की अगर हम बात करें तो जैसे चाइना से वो चीज़ फैली तो एक चाइना के अगेंस्ट मिसट्रस्ट आया कंट्रीज़ का, लेकिन हमने चाहे वो स्टार्टिंग में हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन या पैरासीटामोल कंट्रीज़ को देना हो, लगभग 150 कंट्रीज थी जहाँ पे हमने हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन और पैरासीटामोल प्रोवाइड करवाई, ठीक है ना। इसके अलावा अभी जब वैक्सीन की बात आई है तो Serum Institute of India, Bharat Biotech जो है, ये सारों ने मिलकर के वैक्सीन बनाई और इसको न केवल इंडिया में यूज कर रहे हैं बल्कि दूसरी कंट्रीज को भी भेजा जा रहा है, ठीक है ना। So the time is right for India's young scientist and technologist to be made more aware of the country's foreign policy objectives. तो हमको ये करना है कि हमारे जो रिसर्चर्स हैं, हमारे जो आ, कहना चाहिए स्टूडेंट्स हैं, साइंटिस्ट हैं, यंग साइंटिस्ट हैं, उनको इंडिया के फॉरेन पॉलिसी के बारे में बताओ और ये बताओ कि किस तरीके से आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी के थ्रू आप इसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन या और ज़्यादा अच्छा कर सकते हो, ठीक है ना। So that is the thing which is there in this article. अगला आर्टिकल है sedition lies in the effect not in the content. तो ये जो आर्टिकल लिखा गया है बेसिकली लिखा गया है रिसेंट जो डेवलपमेंट हुए हैं, जैसा हमने देखा कि बहुत सारे Sedition के केस लगते हैं। अब Sedition सबसे पहली बात तो आपको याद रखना है कि आईपीसी का सेक्शन 124 ए होता है, सेक्शन 124 ए ऑफ द आईपीसी। यहाँ पे इंपॉर्टेंट एक चीज जो है वो है Kedarnath Singh versus state of Bihar case, 1962 का केस है। Kedarnath Singh versus state of Bihar case 1962 का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला, it upheld the constitutional validity of sedition. Sedition को तो पहले कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड बोल दिया सुप्रीम कोर्ट ने, एंड ये कहा कि it is a reasonable restriction on the free speech as provided in Article 19(2 of the Constitution. It made clear that citizen has the right to say or write whatever she or he likes about the government or its measures by the way of criticism or comments. <clears throat> मतलब अगर आप क्रिटिसिज्म के बेसिस पे गवर्नमेंट के बारे में कुछ भी लिखना या कहना चाहते हो तो आप कह सकते हो, ठीक है ना, as long as it does not incite people to violence against the government established by the law. जब तक कि वो वायलेंस नहीं क्रिएट करने लगे, मतलब कि जब तक कि वो ऐसा ना हो जाए कि लोगों को इंस्पायर कर दे for acting against the government and violence start कर दें। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है फॉर अप्लाइंग Sedition कि आपका वो वॉयलेंस इंसाइट करना चाहिए, ठीक है ना। केदारनाथ सिंह के बाद बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक और केस था जिसमें असीम त्रिवेदी का केस था। It issued guidelines which the police must follow prior to invoking the provisions of sedition. तो पुलिस के लिए गाइडलाइंस असीम त्रिवेदी केस में बॉम्बे हाई कोर्ट ने ऑलरेडी रिलीज किए थे, which must be followed prior to invoking the provisions of the sedition, ठीक है ना। इसमें यह भी बोला गया कि ऑब्जेक्टिव एवेल्यूएशन करो of the material to form an opinion on whether the words और actions cause disaffection, enmity and disloyalty to the government. तो पहले आपको यह भी देखना है कि क्या जो वर्ड्स थे या कंटेंट जो था वो डिसअफेक्शन, एनिमिटी या डिसलॉयल्टी दिखाता है गवर्नमेंट के खिलाफ, और मोर मोस्ट इंपॉर्टेंटली क्या वो इतना पावरफुल है कि वायलेंस को इंसाइट कर सके और पब्लिक ऑर्डर को खराब कर सके, ठीक है ना। तो अगर वो वायलेंस या पब्लिक ऑर्डर को इनिशिएट कर रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही है, तब तो आप उसमें Sedition लगाओ। लेकिन फालतू में आप Sedition लगा रहे हो किसी में, मतलब सिर्फ आप कंटेंट देख रहे हो, उसके कंसिक्वेंसेस को नहीं देख रहे हो, so that is not the right thing. अगर एनसीआरबी की रिपोर्ट की माने तो एनसीआरबी ने ये कहा है कि 2016 से 2019 के केस में, अगर 2016 से 2019 के बीच में अगर आपको देखना है, there was a 160% increase in the sedition cases. Conviction वहीं पे 3.3% ड्रॉप कर टू 3.3%, मतलब conviction dropped to 3.3% from 33.3%। मतलब 2016 के पहले 33% कन्विक्शन रेट था, अब केवल 3.3% कन्विक्शन रेट बचा है, मतलब सबके सब छूट जाते हैं, ठीक है ना। तो आपको इफेक्ट बेस्ड टेस्ट बेस्ड टेस्ट करना है, मतलब कि आपको ये देखना है कि क्या उसका कंसिक्वेंस क्या है, क्या उसका इम्पैक्ट है, क्या वो वॉयलेंस कर, क्रिएट करने में सक्सेसफुल है या नहीं, तो तब आप इसमें लगाएं। अगला आर्टिकल है the new paradigm in animal husbandry. तो ऑथर ने यह बोला कि एग्रीकल्चर के साथ साथ अगर आप Animal Husbandry पे भी ध्यान दें तो that can generate बहुत सारा employment. Animal husbandry can also generate employment, plus बहुत सारा उसका अलग एडवांटेज भी होगा। फॉर एग्जाम्पल सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी इस बार आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत एक A H I D F introduce किया था, मतलब कि animal husbandry infrastructure development fund. Animal husbandry infrastructure development fund जो है अनाउंस किया गया था। Uh, as an elite industry of agriculture, animal husbandry collectively employs more than 100 million people. एक तो 100 मिलियन से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉय करती है आपकी Animal Husbandry की जो इंडस्ट्री है, ठीक है ना। इसके अलावा AHIDF यानी कि animal husbandry infrastructure development fund जो है इसको इंट्रोड्यूस किया गया इन द आत्मनिर्भर भारत। 15,000 करोड़ रुपए इसके अंतर्गत AHIDF में रहेगा। And project will be eligible for a loan amount that covers up to 90% of the estimated cost. तो प्रोजेक्ट जो है ये है AHIDF, ये आपके प्रोजेक्ट की 90% कॉस्ट को कवर करेगा और interest subvention of 3% for eligible entities, 3% का इंटरेस्ट सबवेंशन भी रहेगा। एंड एप्लीकेंट्स जो हैं वो वो सबमिट कर सकते हैं proposal with the complete detailed project report, DPR, यानी कि डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट आपको सबमिट करनी पड़ेगी थ्रू उद्यमी मित्र पोर्टल। उद्यमी मित्र पोर्टल के थ्रू आप अप्लाई और सबमिट कर सकते हो अपने प्रपोजल को, तब गवर्नमेंट आपको लोन देगी क्या नहीं देगी इसके बारे में डिसीजन लिया जाएगा। अब इसमें क्या क्या चीज़ें आती है, जैसे कि एग्रीकल्चर के एलीड है आपकी डेयरी, डेयरी की एक इंडस्ट्री हो गई। दूसरा आपका क्या होगा, दूसरा आपका पोल्ट्री हो गया। तो डेयरी और पोल्ट्री दोनों में ही इंडिया स्पेशलाइज कर सकता है। मिल्क का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर इंडिया है, आपको पता होना चाहिए। एग के प्रोडक्शन में दूसरे नंबर पे हम आते हैं, पोल्ट्री के प्रोडक्शन में हम चौथे नंबर पर आते हैं। Fourth largest chicken meat producer है हम लोग और second largest egg producer in the world, है ना। तो काफी और ज्यादा हम इसको अपग्रेड कर सकते हैं and it can be of great help not only just for the economy but also for the employment purpose, ठीक है ना। So that is it for the day friends. I hope you like our video. Please do like and subscribe. Answers, let me tell you answers first. Answers मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले। आज के आंसर जो है, पहला तो पहला स्टेटमेंट ही गलत हो जाता है, पहला गलत होता है, दूसरा सही है, तो आंसर होगा B two and three. Intanki wild life sanctuary जो है वो आपका नागालैंड में है, D will be the answer. And last question था डीपीपी, तो इसका आंसर होगा D, none of the above are correct. पहला जो डीपीपी आया था यानी कि डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर, वो 2002 में आया था, और ये जो 30% हायर लिखा है ना 2016 से, ये केवल 10% हायर है, तो 10% higher than the 2016 DPP. So that is it for the day friends. I hope you like our video. Please do like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.